हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं श्वेता और आज मैं आपके लिए लेके आई हूं कक्षा नौ की संस्कृत विषय के Mid Term Syllabus की वीडियो। तो चलिए इसमें देख लेते हैं कि आपके कौन-कौन से जो पॉइंट्स हैं या कौन-कौन से चैप्टर्स हैं वो आपको देखने को मिलेंगे अपने एग्ज़ाम में। तो यहाँ पे आपका जो syllabus है वो दो पेजेस में आपको शो किया जाएगा। मैं आपको मुख्य मुख्य बिंदु जो है उनको शो कर दूंगी। उसके अलावा आप चाहे तो वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं कि हर चैप्टर में कौन-कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं जो आपको क्या करने हैं, रिवाइज करने हैं। ठीक है, सबसे पहले अगर आप देखें तो पाठ, पाठ्य पुस्तकानि, फिर है पाठ्य वस्तु, पाठ्य बिंदव। तो इसमें अगर आप देखें तो कौन-कौन से पाठ्य बिंदु हैं ये आपको यहाँ पे देखना है, उसी के अकॉर्डिंग आप पढ़ाई कर सकते हैं, आपकी हेल्प होगी। सबसे पहले पाठ्य वस्तु जो हमारा मेन यहाँ पे कंटेंट है वो है द्वितीय पाठ, जो कि है आपका स्वर्ण काकः। ठीक है, तो ये आपको अच्छे से रिवाइज करना है, पढ़ना है। Then उसके बाद है पंचमः पाठ शुक्ति मौक्तिकम। ठीक है, उसके बाद अगर आप देखें तो आपका नवम पाठ, ठीक है, ये है सिक सेतु, ठीक है, जिसको आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है। इसके बाद है आपका संधि कार्यम प्रत्यया, उसके बाद है कारक उपपद विभक्ताया, और अंत में अगर आप देखें तो इस पेज में शब्द रूपाणी। इसके बाद है धातु रूपाणी, पत्र लेखनम, उपसर्गः, संख्या, अपठित अवबोधनम। इसके बाद है अनुच्छेद लेखनम, चित्र वर्णनम और अनुवाद। तो ये सभी वही चीज़ें हैं जो आप हिंदी में पढ़ते हैं कि आपको अनुच्छेद लिखना आना चाहिए, अनुवाद लिखना आना चाहिए, ठीक है, और चित्र वर्णन आपको मतलब दिए गए चित्र के आधार पे आपको जो है वाक्य लिखने आने चाहिए। तो आपको शब्द भी दिए गए होते हैं, उसी के अनुसार आपको लिखना होता है, तो बहुत ईजी होता है। संस्कृत में देखने में आपको ज़रूर टफ लग सकता है, बट ये बहुत ईजी है। उसके अलावा अपठित अवबोधनम, ठीक है, इसमें अगर आप देखें तो इस बहुत अच्छे से डिटेल में आपको समझाया भी गया है। संख्या आपको बताई गई है कि आपको वन टू फिफ्टी, ठीक है, और उसमें क्या-क्या चीज़ें हैं वो भी बताया गया है कि आपको कहाँ से क्या पढ़ना है। उपसर्ग में आपको वी, प्रति, उप, अनु, प्रा, अधि, उप, इनके जो एग्जाम्पल्स हैं इन्हें अच्छे से पढ़ना है, ठीक है, जिससे आपको अगर एग्ज़ाम में मिले तो आप इन्हें कर पाएँ। पत्र लेखनम, ठीक है, जो पत्र है वो कैसे लिखेंगे संस्कृत में आपको ये पता होना चाहिए। उसके अलावा औपचारिक अनौपचारिक यहाँ पे भी आपको दिया गया है। धातु रूपाणी आपको दिया गया है कि धातु रूप क्या-क्या है, ठीक है, पठ, गम, वद, ठीक है, ये सारे धातु रूप आपको अच्छे से पढ़ने हैं। शब्द रूपाणी, इसमें आपको जो है पुल्लिंग, ठीक है, बाल का, हाँ, बालकवत, जो कि आपको पढ़ना है अच्छे से।
ऐसे ही अगर आप देखें तो कारक आपको बताए गए हैं, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थी, पंचमी, ये सारे आपको पढ़ने हैं। संधि आपको बताया गया है, प्रत्यय आपको बताया गया है, तो ये सारी चीज़ें आपको बहुत अच्छे से रिवाइज़ करनी है। इतना कठिन नहीं है, देखने में आपको ज़रूर लग सकता है, लेकिन जिन बच्चों ने अच्छे से पढ़ाई की है संस्कृत में, आई होप सो उनको ये बहुत ईजी लगेगा, क्योंकि बहुत डिफ़िकल्ट नहीं है। पर हाँ, कंटेंट ज़्यादा है तो आपको रिवाइज़ करने में थोड़ा टाइम ज़रूर लगेगा, पर अभी से प्रिपरेशन करेंगे तो आप बहुत अच्छे से एग्ज़ाम देंगे। And all the best for your exams. अभी से प्रिपरेशन शुरू कर दें कि एग्ज़ाम टाइम के लिए आपको सब कुछ ईजी लगे और हम आपको प्रोवाइड करवाएंगे वो वीडियोस जिससे आपकी हेल्प हो सके। कोशिश करेंगे कि हर सब्जेक्ट में आपकी हेल्प कर सके, बट साइंस और मैथ जो है आपके इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट हैं, एसएसटी, जिनमें आपको मोस्टली प्रॉब्लम होती है, तो हम इसमें आपकी ज़्यादा से ज़्यादा मदद करने की कोशिश करेंगे। कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको कौन-कौन से सब्जेक्ट्स में ज़्यादा हेल्प की नीड है। ओके।